मौसम की मार झेल रहे किसानों को फसलों के दाम की भी मार झेलनी पड़ सकती है। मालवा का पीला सोना कहे जाने वाले सोयाबीन के दाम जमीन पर आ गए हैं। इस बार सोयाबीन की आवक में भले ही कमी आई हो, मगर दाम फिलहाल ठीक नहीं है। मालवा में बारिश के मौसम में सबसे ज्यादा सोयाबीन की फसल पककर तैयार होती है। सोयाबीन की फसल जून और जुलाई के महीने में बोई जाती है, जबकि इसकी कटाई दीपावली से पहले हो जाती है। किसानों को सबसे ज्यादा उम्मीद सोयाबीन की फसल पर रहती है। इस बार तमाम वायरस की वजह से सोयाबीन की पैदावार में काफी कमी आई है। इसके बाद किसानों को सोयाबीन के दाम की भी दोहरी मार उठानी पड़ सकती है। किसानों का कहना है कि फिलहाल सोयाबीन अलग अलग मंडियों में अलग अलग भाव पर बिक रही है, फिर भी एवरेज भाव पैंतालीस सौ से पाँच हजार रुपये प्रति क्विंटल के बीच आ रहा है और ये दाम काफी कम है। और सोयाबीन की फसल किसानों के लिए सबसे राहत देने वाली फसल मानी जाती है। किसानों के सारे त्योहार, शादी, मांगलिक कार्य और सभी आयोजन इसी फसल के बल पर रहते हैं। हालाँकि इस बार सोयाबीन के दाम जमीन पर आ गए हैं। किसानों का कहना है कि अभी सोयाबीन की आवक शुरू भी नहीं हुई और भाव में काफी गिरावट देखने को मिल रही है। जब सोयाबीन की बम्पर आवक होगी तो ऐसी स्थिति में दाम और कम हो सकते हैं। ये किसानों के लिए चिंताजनक खबर है। सोयाबीन तेल की कीमतों पर कंट्रोल करने के लिए केंद्र सरकार की ओर से सोयाबीन के स्टॉक को लेकर नियम बनाया गया है। इसके तहत एक निर्धारित सीमा में ही व्यापारी इसका स्टॉक कर सकता है। यही वजह है कि व्यापारियों द्वारा नियम अनुसार खरीदी की योजना बनाई गई है। इसी के चलते फिलहाल सोयाबीन के भाव में कमी देखने को मिल रही है। इससे पहले व्यापारियों द्वारा सोयाबीन की फसलों का स्टॉक किया जाता था और दाम अधिक होने पर उसे बेचा जाता था, लेकिन इस बार व्यापारियों द्वारा सीमित सीमा में ही सोयाबीन की फसल का स्टॉक किया जा सकेगा, जिसकी वजह से कीमतों में लगातार गिरावट जारी है। Bureau report, market times TV.